वन प्लस के तीन नए स्मार्ट टीवीज इंडिया में लॉन्च हो गए हैं और ये अलग अलग साइजेस में अवेलेबल हैं 32 इंच, 43 इंच, 55 इंच। और ख़ास बात यह है दोस्तों कि ये टीवी काफ़ी कम प्राइस के साथ में अवेलेबल है। तो अभी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा हो गया, बजट सेगमेंट के अंदर में काफ़ी सारे ब्रांड्स के टीवी अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि कौन से ब्रांड्स की टीवी को आपको बाय करना चाहिए। तो यहाँ पर आज मैं एक छोटा सा कंपैरिजन करने वाला हूँ और अपना ओपिनियन आपको देने वाला हूँ कि आपको कौन से ब्रांड्स की टीवी लेनी चाहिए आपकी नीड के हिसाब से। तो यहाँ पर दोस्तों जो आज कंपेरिजन होने वाला है वो oneplus tv वर्सेस होगा मी टीवी, realme tv और vu tv का। तो यहाँ पर सबसे पहले जानना ये जरूरी है कि ये जो ब्रांड्स हैं ये कौन से कंट्री के हैं, क्योंकि अभी बाइकआउट चाइना काफ़ी ट्रेंड कर रहा है इंडिया के अंदर में, तो इसको भी जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो दोस्तों यहाँ पर जो तीन ब्रांड्स हैं जैसे कि मी है, रियलमी है और ये वन प्लस, ये तीनों कंपनीज 100% चाइनीज हैं। वीओ जो कंपनी है दोस्तों ये अमेरिकन कंपनी है, लेकिन इसका रिश्ता कहीं ना कहीं चाइना से लगता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि कौन से ब्रांड की smart tv इंडिया में असेंबल होती हैं या फिर मेक इन इंडिया स्कीम पर काम करती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ दो ही ब्रांड आते हैं, मी टीवी और oneplus tv. ये टीवीज दोस्तों इंडिया में असेंबल होती हैं, पार्ट्स इनके चाइना से आते हैं बट ये इंडिया में असेंबल होती है और ये मेक इन इंडिया की स्कीम पे कहीं ना कहीं काम कर रही हैं। अब बच रहे हैं दो ब्रांड्स, रियलमी और वीओ। तो रियलमी दोस्तों एक हिसाब से देखा जाए तो 100% चाइनीज कंपनी है और इसके टीवी अभी चाइना से इंपोर्ट हो रहे हैं इंडिया के अंदर में, ये असेंबल नहीं हो रहे हैं। लेकिन जो इंडिया के इनके सीईओ हैं उन्होंने बोला है कि वो बहुत ही जल्दी अपनी फैक्ट्री स्टार्ट करेंगे। कोविड नाइन्टीन के चलते इसका ये सब डिले हो रहा है और ये बहुत ही जल्दी मेक इन इंडिया अपने टीवी बनाना शुरू करेंगे, असेंबल करना यहाँ पर शुरू करेंगे। और यहाँ पर अब बचता है वीयू। तो दोस्तों वीयू एक अमेरिकन कंपनी है लेकिन ये भी अपने टीवीज को चाइना से इंपोर्ट करता है। तो अब दोस्तों आप डिसाइड कर लेना कि आपको कौन सी ब्रांड की टीवी चाहिए अगर आप एक कंट्री वाइज सिलेक्ट करते हो तो। चलिए अब आते हैं मेन पॉइंट के ऊपर में, यहाँ पर जो कंपैरिजन होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो कंपैरिजन मैं करने वाला हूँ, यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस का मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ, पोर्ट्स वगैरह नहीं बताने वाला हूँ कि oneplus tv में क्या है, realme tv में क्या है, वीयू के टीवी में क्या है, पोर्ट्स वगैरह आपको नहीं बताऊंगा, बेसिक आपको फीचर्स बताने वाला हूँ इन चारों ब्रांड्स के अलग अलग टीवी में। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे 32 इंच टीवी के बारे में। तो अगर आप 32 इंच का टीवी लेना चाहते हो तो यहाँ पर जो बजट है ऑलमोस्ट सभी टीवीज की जो प्राइस है वो तेरह हज़ार रुपये के आसपास है 32 इंच की। तो अगर आपको दोस्तों एक ऐसा टीवी चाहिए जिसमें आप नॉर्मल काम करोगे, जैसे आपको मूवीज़ देखना है या फिर आपको अपने सेटअप बॉक्स से कनेक्ट कर कर रखना है, मतलब ज़्यादातर काम आपका सेटअप बॉक्स का है, कभी कभार अगर आप इंटरनेट का यूज़ करोगे तो मैं दोस्तों आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वीयू की सिनेमा टीवी को लीजिए। 32 इंच की है, तेरह हज़ार रुपये की इसके आसपास प्राइस है और इसमें आपको बेस्ट स्क्रीन देखने को मिलती है, आईपीएस डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी और इसके साथ आपको 40 वाट का स्पीकर मिलेगा। तो जो साउंड क्वालिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा आपको मिलने वाली है। और और ख़ास बात यह है दोस्तों vu TV में कि आप आईफोन्स और अपने एंड्रॉयड फ़ोन्स को कनेक्ट करके अपने टीवी को यूज़ कर सकते हो एज अ रिमोट, और भी काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन आप अपने फ़ोन से कर सकते हो vu TV में। तो अगर आपको बेसिक काम करना है, कभी कभार इंटरनेट यूज़ करना है, अच्छी स्क्रीन चाहिए, तो आप vu cinema TV की तरफ 100% जा सकते हैं। अब दोस्तों बचते हैं यहाँ पर तीन ब्रांड्स, मी टीवी, रियलमी और वन प्लस। अब इन तीनों में से आपको कौन सा टीवी लेना चाहिए? अगर दोस्तों आपको एक इंटरनेट फ्रेंडली टीवी चाहिए, मतलब कि आप उसमें इंटरनेट का काफ़ी ज़्यादा काम करते हो, चाहे ओटीटी प्लेटफॉर्म का आप काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हो, यूट्यूब काफ़ी ज़्यादा चलाते हो, या फिर एज अ मॉनिटर आप अपने टीवी को यूज़ करते हो कभी कभार, तो यहाँ पर दोस्तों सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए वन प्लस। क्योंकि दोस्तों oneplus tv में खास बात यह है कि 93% DCI P3 colour gamut आपको मिलता है, जो बेस्ट कलर प्रोडक्शन देता है। और दोस्तों oneplus tv का मैं लॉन्च इवेंट देख रहा था, वन प्लस का जो टीवी है इसका कंपैरिजन सीधा सीधा वो लोग कर रहे थे सैमसंग और सोनी के टीवी के साथ में, क्योंकि दोस्तों सैमसंग और जो सोनी का टीवी है उसमें 90% DCI P3 colour gamut engine का यूज होता है और वहीं पर oneplus tv में 93% का यूज होता है। तो इन लोगों का जो कंपैरिजन था दोस्तों वो सीधा सैमसंग और सोनी के साथ में था। रियलमी और मी और वी का इन्होंने नाम ही नहीं लिया अपने लॉन्च इवेंट में। तो I think कि अगर आपको इंटरनेट फ्रेंडली टीवी चाहिए दोस्तों, एज अ मॉनिटर भी अगर आपको यूज करना है तो आपके लिए वन प्लस का टीवी बेस्ट रहेगा। इसके साथ ही साथ खास बात इस टीवी में यह है कि वन प्लस कनेक्ट नाम का आपको एक ऐप भी मिल जाएगा प्ले स्टोर पे, ऐप स्टोर पे, जिसकी मदद से आप oneplus tv को काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइज कर पाओगे, एज अ रिमोट आप यूज़ कर पाओगे, आप स्क्रीनशॉट ले पाओगे, आप टाइपिंग कर पाओगे, काफ़ी सारे काम दोस्तों आप जो है oneplus TV के साथ कर पाओगे। साथ ही साथ यहाँ इसके जो पोर्ट्स हैं उस पर आपको एक कवर भी मिलेगा, तो डस्ट वगैरह नहीं जाएगी, वहां पर भी आपको एक सेफ्टी के लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अब बचते हैं दोस्तों दो ब्रांड यहाँ पर बचता है, मी टीवी और realme tv बचता है। अब इन दोनों में से अगर आपको डिसाइड करना है कौन सा टीवी लेना है, क्योंकि ये दोनों टीवी स्मार्ट है, आप इसमें बेसिक काम भी कर पाओगे, इंटरनेट वाले भी काम कर पाओगे, तो दोस्तों मैं अगर आपको रिकमेंड करूंगा तो वो होगी realme tv, क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है वो काफ़ी पावरफुल है, अच्छी डिस्प्ले भी आपको देखने को मिलती है और ये अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है, इसके फीचर्स भी आपको लेटेस्ट देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको अच्छा टीवी चाहिए जो इंटरनेट का भी काम करे, अच्छा प्रोसेसर मिले, अच्छा स्पीकर मिले, तो दोस्तों आप रियलमी की टीवी की तरफ जा सकते हो। और वहीं पर दोस्तों जो मी का टीवी है ये 8-10 महीने पहले लॉन्च हुआ था, तो उस हिसाब से इसकी टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई है, लेकिन अगर आप ऐसा ब्रांड ट्रस्ट के ऊपर जाओगे तो आपको मी का टीवी की तरफ जाना चाहिए। oneplus TV की दोस्तों मैं आपको इसलिए नहीं रिकमेंड कर रहा हूं हर जगह, क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है इसके बारे में कंपनी की तरफ से ऑफिशियल कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। अगर इसके बारे में ऑफिशियल कुछ इन्फॉर्मेशन होती इसके प्रोसेसर के बारे में, क्या इसका प्रोसेसर है, तो मैं आपको जरूर रिकमेंड कर सकता था हर मायने में कि आप वन प्लस की टीवी के साथ जाइए, क्योंकि इसके प्रोसेसर के बारे में कंपनी ने कुछ बताया नहीं है। तो मुझे जहां तक लगता है कि oneplus tv का प्रोसेसर वीक होगा, इसलिए कंपनी ने इसके बारे में कहीं डिस्कशन नहीं किया है और वो सारा कुछ जो है इंप्रूवमेंट किए हैं अपने डिस्प्ले के ऊपर में और इंटरनेट के ऊपर में, इंटरनेट फ्रेंडली बनाने के लिए सब कुछ वो ज़्यादा इंप्रूवमेंट किए हैं। प्रोसेसर इस वजह से शायद कम कर दिए हैं, ज़्यादा पावरफुल नहीं है।
इसलिए मैं आपको वन प्लस के टीवी को एज अगर आप पावरफुल टीवी लेना चाहते हो, आप गेमिंग वगैरह के लिए करना चाहते हो या फिर आपको कुछ हैवी काम करना है अपने टीवी में, तो दोस्तों मैं आपको कहीं ना कहीं नहीं रिकमेंड करूंगा oneplus tv को। अगर हम बात करें इंटरनल मेमोरी या फिर रैम के बारे में तो ऑलमोस्ट ये चारों ब्रांड्स में सिमिलर आपको मिल जाता है। वन जीबी रैम और एट जीबी की इंटरनल मेमोरी। और स्पीकर्स की बात करें तो दोस्तों आपको ट्वेंटी वाट के स्पीकर मिल जाते हैं मी टीवी oneplus tv में ट्वेंटी वाट के स्पीकर्स, ट्वेंटी फोर वाट का स्पीकर आपको मिलेगा realme tv में और VU की जो थर्टी टू इंच की टीवी इसमें फोर्टी वाट का स्पीकर मिलता है। तो अब आप डिसाइड कर लेना कि आपके नीड क्या है, उसके हिसाब से आपके लिए कौन सा टीवी परफेक्ट होगा। चलिए दोस्तों बात करेंगे 43 इंच वाले वेरिएंट के बारे में। अगर आपको 43 इंच का टीवी लेना है तो आपको कौन से ब्रांड का लेना चाहिए, तो यहाँ पर मी टीवी है, realme tv है, oneplus TV है, vu tv है। अब यहाँ पर दो ब्रांड्स दोस्तों ऐसे आते हैं जिनके टीवी आपको फुल एचडी भी मिलेंगे 43 इंच में और 4K भी मिलेंगे। मी का टीवी 43 इंच में आपको 4K और फुल एचडी के साथ अवेलेबल है। VU का टीवी भी 43 इंच में आपको 4K और फुल एचडी के साथ अवेलेबल है। तो अब जो इनके फुल एचडी वाले वेरिएंट हैं दोस्तों वो काफ़ी दिन पहले लॉन्च हुए हैं, तो उनके जो स्पेसिफिकेशन है आज के टाइम पे मैच नहीं करेंगे। तो इन दो ब्रांड्स को मैं इस लिस्ट से बाहर कर रहा हूँ, मी टीवी और VU के टीवी को मैं दोस्तों बाहर कर रहा हूँ, क्योंकि वन प्लस का जो टीवी है ये फुल एचडी है, इसमें फोर के नहीं है फोर्टी थ्री इंच में, तो इसका कंपेरिजन सीधा सीधा बनता है realme tv के साथ में, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है और इसके फीचर्स भी लेटेस्ट आपको देखने को मिलते हैं। तो अभी दो ब्रांड बचे हैं फोर्टी थ्री इंच में, realme tv और oneplus TV। अगर आपको इन दोनों ब्रांड्स में से फोर्टी थ्री इंच का टीवी लेना है तो कौन सा टीवी आपको लेना चाहिए, अब इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम रैम वगैरह की बात करें तो आपको सिमिलर दोनों ब्रांड्स में देखने को मिल जाएगी। वन जीबी की रैम, एट जीबी की इंटरनल मेमोरी, आपको ट्वेंटी फोर वाट का स्पीकर मिलेगा realme tv में और ट्वेंटी वाट का स्पीकर मिलेगा आपको oneplus TV में। अगर दोस्तों आपको इंटरनेट फ्रेंडली टीवी चाहिए, आप इंटरनेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हो, एज अ मॉनिटर आप कभी कभार यूज़ करते हो टीवी को, तो आपके लिए सबसे बेस्ट होगा oneplus TV। लेकिन अगर आपको एक पावरफुल टीवी चाहिए जिसका प्रोसेसर पावरफुल हो, तो आपके लिए कहीं ना कहीं realme tv परफेक्ट है। अगर दोस्तों oneplus TV का प्रोसेसर पता चल जाता तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट रिकमेंड कर सकता था कि आप oneplus TV के साथ जाइए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें बहुत सारी आपको एडवांस देखने को मिलती हैं, क्योंकि इसमें प्रोसेसर कंपनी ने बताया नहीं है, तो मेरे हिसाब से इसका प्रोसेसर कमजोर है। तो अगर आपको ऐसा प्रोसेसर कोई ज़्यादा मैटर नहीं रखता है तो आप oneplus TV के साथ जा सकते हो, लेकिन अगर आपके लिए प्रोसेसर एक मायने रखता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपके लिए realme TV best option रहेगी। बाकी अब आप लोग डिसाइड कर लेना कि कौन सी टीवी आपको लेना है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये कंपैरिजन वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करिए कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।